दोस्तों नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने प्रिय चैनल ZSOLT में। दोस्तों आपको दशहरा की बहुत बहुत शुभकामनाएँ और कुछ ही दिन में दिवाली भी आने वाली है। इस त्यौहार के मौसम में जो सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट इस्तेमाल होता है, जिसकी सबसे ज़्यादा डिमांड होती है, वो है आपका LED LIGHTS. और दोस्तों इसमें जो सबसे ज़्यादा डिमांड वाले प्रोडक्ट्स है ना LED बल्ब्स के अंदर, वो है 9 वाट, 12 वाट, 15 वाट और 18 वाट। तो आज इस वीडियो में मैं जिस प्रोडक्ट का रिव्यू करूंगा बहुत ही एडवांस्ड है, उसमें कई सारे नए एडवांस फीचर्स जोड़े गए हैं, नई आईसी जोड़ी गई है, कुछ नए कंपोनेंट्स जोड़े गए हैं, तो बहुत ही ज़्यादा वो एडवांस्ड है। तो दोस्तों 9 वाट, 12 वाट, 15 वाट, 18 वाट, ये जो प्रोडक्ट रेंज है ना बल्ब का, इसमें सबसे ज़्यादा जो प्रॉफिटेबल मुझे लगता है वो है 12 वाट एंड 15 वाट, क्योंकि एक तो इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, दूसरा इसमें कंपटीशन बहुत कम है और इसमें फेलियर रेशियो भी बहुत ही कम है। दोस्तों मुझे फटाफट कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके एरिया में, आपके डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा बिकने वाला या सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल, प्रॉफिटेबल मैं कह रहा हूँ, कौन सा वाटेज है, 12 वाट, 15 वाट, 18 वाट या 9 वाट? क्योंकि 9 वाट वगैरह पे बहुत ज़्यादा कंपटीशन है। तो मुझे फटाफट कमेंट करके ज़रूर बताइए, अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम दीजिए और मुझे वाटेज दीजिए कि कौन से डिस्ट्रिक्ट है और कौन सा वाट है। तो दोस्तों आज यहाँ जो मैं रिव्यू करूंगा बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला दोस्तों आपके लिए। तो वीडियो शुरू करने के पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपके पास नई से नई टेक्निकल इन्फॉर्मेशन पहुंचेगी और आप उसको इंप्लीमेंट करके आप अपने बिजनेस में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ जो मैं आपको आज ड्राइवर दिखाने वाला हूँ, जिसको मैं आपको प्रैक्टिकली टेस्ट करके दिखाऊंगा, वो है 15 वाट का HPF driver. HPF means high power factor driver. और इस ड्राइवर के अंदर बहुत ही एडवांस न्यू आईसी का प्रयोग किया गया है, जो आपको बहुत ही स्पेशल फीचर देता है, जो अभी तक आपके सिर्फ 9 वाट के एचपीएफ ड्राइवर में था, जिसका मैं, मैंने आपको रिव्यू करके, जिसका मैंने उस पर वीडियो बना के मैंने आपको दिखाया था। क्योंकि हर ड्राइवर ऑटो कट नहीं होता है, बड़े से बड़ी कंपनीज कभी भी ऑटो कट जो इनके पास है वो क्वालिफाई ही नहीं कर पाती, उनके पास ड्राइवर ही नहीं है जो वो क्वालिफाई करें, और बहुत से लोग उसकी डुप्लीकेट आईसी लगा के मार्केट में बेचने लगते हैं। यहाँ पे जो मैं आपको ड्राइवर दिखाने वाला हूँ वो 100% ऑटो कट है, जिसका मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। तो ऑटो कट होता क्या है ये आपको प्रैक्टिकल में दिख भी जाएगा, लेकिन मैं आपको थ्योरेटिकली यहाँ पे मैं बताता हूँ। ऑटो कट ऐसा फीचर होता है जिसमें जब वोल्टेज एक लेवल के आगे बढ़ जाता है तो आईसी अपने आप उस वोल्टेज को कट ऑफ कर देती है। यहाँ पे 375 वोल्ट के ऊपर जैसे ही वोल्टेज निकल जाता है, वैसे ही आईसी आगे का जो करंट वोल्टेज है उसको तुरंत कट डाउन कर देती है ताकि आपकी जो एलईडी है वो प्रोटेक्टेड रहे। और जैसे ही वोल्टेज वापस से नीचे सेटल डाउन होता है 300, 325 के पास जैसे ही आता है, अपने आप लाइट ऑन हो जाती है, जिससे आप क्या का जो बल्ब है ना या जो भी उससे प्रोडक्ट बना रहे हैं वो काफ़ी लंबा चलने वाला है और उसमें फेलियर रेशियो भी बहुत कम आते हैं। साथ-साथ इसके अंदर बहुत सारे नए कंपोनेंट्स, जो पुराने कंपोनेंट्स है उससे चेंज करके नए कंपोनेंट्स जोड़े गए, नए इसमें जो इंडक्टर ट्रांसफार्मर है उसको चेंज किया गया, इसमें जो कैपेसिटर है आ, उसके वैल्यूज़ को चेंज किया गया। तो कई सारे नए इंप्रूवमेंट्स किए गए हैं ताकि जो वारंटी फेलियर रेशियो है ना वो और मिनिमम किया जा सके। तो ये बहुत ही एडवांस्ड फीचर के साथ ये 15 वाट का जो ये है ड्राइवर मैं आपको यहाँ पर रिव्यू करके दिखाऊंगा। तो आप इसमें देखेंगे कि जो मैं अभी आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा उसमें आपको मैं दिखाऊंगा कि किस तरीके से ड्राइवर ऑटो कट फीचर को पास करता है। और साथ ही साथ दोस्तों 15 वाट का ये जो ड्राइवर है उसके साथ जो पीसीबी लगती है वो भी 1.5 mm थिकनेस की होती है, प्लस उसके अंदर जो एलईडी है वो 145 ल्यूमेंस की होती है। और हाँ दोस्तों, अभी दिवाली में ना बहुत लोगों को नए नए कलर्स के लाइट्स भी चाहिए होती हैं, तो वहाँ पे आप अपने मुताबिक एलईडीज़ को चेंज कर सकते हैं, like red, green, blue, pink, ये सारे कलर्स आप सेम ड्राइवर के साथ आप चला सकते हैं, सिर्फ हमें वहाँ पे एलईडी चेंज करनी होती है। तो दोस्तों आइए मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं। अगर आपके कोई सवाल है तो आप फटाफट कमेंट बॉक्स में आप अपने सवाल लिखिए, उसका जवाब मैं ज़रूर दूंगा। और अगर आपको और कुछ समझना है, टेक्निकल इन्फॉर्मेशन चाहिए या और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप दिए हुए नंबर पर ज़रूर कॉल कीजिए। तो दोस्तों आइए मैं प्रैक्टिकल करके आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। दोस्तों आप ध्यान से देखिए, मैं आपको ये पीसीबी जिसमें ये 15 वाट की जो पीसीबी है, ये इसमें आपके टोटल 18, 16 एलईडीज़ लगी हुई हैं और ये प्योर सियोल की एलईडी लगी है जो कि वर्ल्ड की one of the best companies है, टॉप कंपनी है एलईडी मैन्युफैक्चरिंग में। और मैं ये ड्राइवर यूज़ कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं सेम ड्राइवर है। मैं इसको आप ओपन करके मैं आपको दिखाता हूँ, ये पैक्ड पीस है और हम इसी ड्राइवर का यूज़ करते हैं जिसमें मैक्सिक की आईसी हमने इसमें यूज़ की हुई है। आ, हमारे पास जो भी ड्राइवर्स रहते हैं वो मैक्सिमम सब मैक्सिक की ही आईसी पे बेस्ड हैं। सो आप ये देखिए, this is the same driver जो हम यहाँ पे अभी आ, इसको टेस्टिंग करेंगे, आप ये देख सकते हैं, this is the same driver. Okay दोस्तों, तो चलिए अभी मैं इसको टेस्ट करके आपको इसका दिखाता हूँ।
दोस्तों, अब हम आपके सामने इसका 15 वॉट का जो ड्राइवर है और जो पीसीबी है जिसने, जिसमें हमने सियोल की LED लगाई हुई है, उसका भी मैं आपको यहाँ पर टेस्टिंग करके दिखाऊंगा, उसका परफॉर्मेंस देखिएगा। तो सबसे पहले चलिए मैं इस एजिंग मशीन को शुरू करता हूँ और मैं सबसे अभी इसको ऑफ करके रखा हुआ हूँ। देखिए मैं आपके सामने इसे ऑन कर रहा हूँ और मैं आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा वोल्ट मीटर पे, जैसे जैसे यहाँ पे वोल्टेज बढ़ता जाएगा आप ध्यान दीजिएगा ये जो 15 वाट का ड्राइवर है ये 50 वोल्ट से ही ऑन होना शुरू हो जाता है। आप ध्यान से देखिए 50 वोल्ट से ऑन होना शुरू हो जाता है। और अब मैं यहाँ पे धीरे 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 इसको इंक्रीज़ कर रहा हूँ। इस ड्राइवर की जो खासियत है वो ये है कि ये ऑटो कट ऑफ फीचर है। जैसे ही वोल्टेज 375 वोल्ट के ऊपर जाता है ये ऑटोमेटिकली कट ऑफ हो जाता है। तो ये फीचर अभी तक किसी भी और भी पंद्रह वाट के ड्राइवर्स में आपको देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे देखिए मैं आपको वोल्टेज बढ़ा रहा हूँ, ये देखिए मैंने यहाँ पे वोल्टेज बढ़ाया और बढ़ा रहा हूँ मैं। अभी देखिए 300 के ऊपर जा रहा है। नोट करते रहिएगा आप, यहाँ पे जैसे ही ये 375 पहुँचेगा ये ऑटो कट ऑफ हो जाएगा। ये देखिए अभी 400 वोल्ट पे है। मैं यहाँ पे इसको नीचे कर रहा हूँ, अब मैं वापस लेके लेके जा रहा हूँ। जैसे जैसे ये 325 पे आएगा इमीडिएटली ये देखिएगा अभी आप ये ऑन हो जाएगा। तो ये जो फीचर है one of the best feature है, बेहतरीन फीचर है, अभी तक किसी भी आपको ड्राइवर में नहीं मिलेगा। और इसमें जो आईसी लगी हुई है वो मैक्सिक की आईसी लगी हुई है। यहाँ पे आ, जो ड्राइवर है ये आपको जो करंट आउटपुट देता है वो करीब करीब 180 टू 190 मिली एम्पेयर के पास ये आउटपुट देता है। तो दोस्तों आपने देखा ये ड्राइवर का feature, this is one of the best driver available in the market as on today sir.
तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये 15 वॉट का HPF high quality driver? अगर आपको इस पे और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो फटाफट दिए हुए नंबर पे आप कॉल कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि मैं आपके जो भी सवाल हैं उनके मैं जवाब दे सकूं, ताकि आप और प्रॉफिट मार्जिन अपने बिजनेस में कमा सकें। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको कोई भी नया वीडियो चाहिए किसी नए टॉपिक पे, ज़रूर वो टॉपिक दीजिए, मैं उस पर रिसर्च करके और आपके उन सवालों का या उन प्रॉब्लम्स का ज़रूर एक वीडियो बना के मैं आपके लिए यहाँ पे दूंगा। दोस्तों तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। नमस्कार, जय हिंद।